आइए आज हम IBPS specialist officer अर्थात rajbhasha अधिकारी के चयन की परीक्षा के syllabus और पैटर्न के ऊपर कुछ जानकारी साझा करते हैं। शीघ्र ही IBPS specialist officer की परीक्षा होने जा रही है और आप लोग इसकी तैयारियों में अवश्य लगे होंगे। इस जानकारी से मेरा प्रयास है कि आपकी परीक्षा बड़ी आसानी से हो जाए। इस परीक्षा में जो आपसे पूछा जाता है वह दो तरह से होता है, एक प्रीलिम्स होगा, एक मेन होगा। प्रीलिम्स में कुल 125 नंबर के प्रश्न आते हैं, 125 अंकों का प्रश्न पत्र होता है, जिसमें से इंग्लिश लैंग्वेज के ऊपर आपको 50 प्रश्न होते हैं, जिसमें 25 नंबर होते हैं, अर्थात एक प्रश्न, दो प्रश्न पे आपको एक नंबर मिलता है और कुल 40 मिनट मिलता है। स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की परीक्षा आप लोगों ने अभी तक दी होगी, उसमें स्क्रीन ऑफ नहीं होता है। इसमें जैसे ही 40 मिनट बीतेगा आपका एक सब्जेक्ट वाला ऑफ हो जाएगा और दूसरे विषय का प्रश्न पत्र आपके पास आ जाएगा। इसलिए आपको इसमें अपनी गति तेज करनी होगी, अर्थात तेज़ी से आपको प्रश्न हल करना होगा। इसके बाद रीजनिंग होती है, रीजनिंग होगी, वो 50 प्रश्न मिलेंगे 50 अंक के, और उसमें आपको मिलता है 40 मिनट। इसके बाद जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस क्या है? जनरल अवेयरनेस में कुल 50 प्रश्न रहते हैं, 50 अंक के और 40 मिनट। ये जो जनरल अवेयरनेस है, जनरल अवेयरनेस अर्थात बैंकिंग इंडस्ट्री से संबंधित समस्त प्रश्न इसमें पूछे जाते हैं। बैंकिंग इंडस्ट्री का मतलब हो गया कि रिजर्व बैंक ने क्या नियम बनाया, किस बैंक का विलय हुआ, कौन सी बैंक टूटी, कब बैंक शुरू हुए, बैंकों का इतिहास क्या है, अर्थात बैंकिंग इंडस्ट्री के बारे में आपको पूरी जानकारी रखनी होगी। उसके अलावा अगर जनवरी में आपकी परीक्षा हो रही है तो पिछले तीन महीने का, अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक आप सब कुछ पढ़ जाएंगे, जितना करंट अफेयर है वो सब पूछा जाता है। तो तीन महीने पीछे का, उसके पहले का भी पूछा जा सकता है, लेकिन IBPS में ज़्यादातर पिछले तीन महीने के विवरण से पूछा जाता है। उसके बाद कुछ स्पोर्ट्स के रहेंगे, कुछ ब्रांड एम्बेसडर्स के रहेंगे, अर्थात जनरल नॉलेज के कुछ प्रश्न रहेंगे। तो आप इस पर अगर फोकस करेंगे तो आप इस 50 अंकों में से कम से कम 30 या 35 तो आराम से स्कोर कर सकते हैं। और इसमें देखिए क्वालिफाई और मेरिट दो चीज़ें होती हैं। प्रीलिम्स में क्वालिफाई से अगर अच्छा मार्क्स है तो ठीक है, लेकिन बेस लाइन टच करने की कोशिश करिएगा, क्वालिफाई ज़रूर करने की कोशिश करिए। इसके बाद आएगा ये ख़त्म होगा, फिर आपके प्रोफेशनल्स की जो परीक्षा होगी, प्रोफेशनल की परीक्षा हर प्रोफेशन अर्थात एचआर वाले हैं उनका अलग है। rajbhasha के जो प्रोफेशनल पेपर होंगे उसमें दो पेपर होते हैं। दो प्रश्न पत्रों में से तीस-तीस मिनट का आपको समय दिया जाता है और एक में 45 प्रश्न होता है और दूसरे में आपके दो प्रश्न पूछे जाते हैं। ये जो 45 प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं, इन 45 प्रश्नों का अगर आप भाग देखेंगे तो इसमें rajbhasha नियम अधिनियम पर 10 अंक के प्रश्न होते हैं, अर्थात 10 क्वेश्चन होंगे, 10 नंबर के होंगे। अगर आपने rajbhasha नियम अधिनियम अच्छे से पढ़ लिया है तो ये 10 आप कंफर्म पा सकते हैं। उसके बाद इसमें 10 अंक होते हैं अनुवाद हिंदी से अंग्रेजी के लिए, वो वन लाइनर होता है, आपको ऑप्शन दिया जाता है, विकल्प होता है, एक अंग्रेजी का वाक्य होगा और उसके हिंदी में 4 विकल्प होंगे, आपको एक चुनना है। ठीक इसी तरह से हिंदी से अंग्रेजी, अर्थात हिंदी से अंग्रेजी और अंग्रेजी से हिंदी दोनों के लिए 10-10 नंबर के आपके अनुवाद रहेंगे, वन लाइनर आपको चुनना है। उसके बाद आता है आपको fill in the blanks pattern में, एसएससी पैटर्न में, मान लीजिए एक बैंक की कहानी आ गई, बैंक ये देती है वो देती है, जनधन योजना, तमाम इस तरह की किसी योजना का कोई आपके पास 8-10 लाइन दिया जाएगा और उसमें फिल इन द ब्लैंक्स होगा, कहीं कहीं शब्द नहीं रहेंगे, उनको भरना होगा और ये 10 अंकों का होता है। वो मल्टीपल चॉइस उसमें भी होगा, 4 ऑप्शन होंगे, उसमें से एक आपको चुनना होगा। और इसके बाद फिर आएगा 5 अंक का पारिभाषिक शब्दावली। पारिभाषिक शब्दावली अर्थात बैंकिंग से संबंधित, बैंकिंग से संबंधित जो भी पारिभाषिक शब्दावली है आपको मेरे ब्लॉग पे भी मिल जाएगा और इंटरनेट पर भी मिल जाएगा। मेरा ब्लॉग है गली डैश कूचा डॉट ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम, उस पर आप विजिट करके देख सकते हैं। इसके बाद ये ख़त्म होने के बाद फिर आपको अगले 30 मिनट में सिर्फ अनुवाद के लिए दिया जाता है। दो प्रश्न जो होते हैं और ये जो दो प्रश्न होंगे इसमें एक पैसेज होगा आपका या एक अनुच्छेद, एक पैराग्राफ आपका हिंदी में होगा, उसको अंग्रेजी में अनुवाद करना है और अंग्रेजी से हिंदी में करना है। दोस्तों यहाँ आपके पास अभी भी समय है, अगर आपको हिंदी में टाइपिंग नहीं आती है तो आप हिंदी टाइपिंग सीखिए, लेकिन हाँ अगर हिंदी टाइपिंग आपको सीखनी है तो आप इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड में टाइपिंग सीखिए। जहाँ भी आप टाइप सीखने जाते हैं वहाँ इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड में टाइप करना सीखें, क्योंकि वह अधिक महत्वपूर्ण होता है। इंस्क्रिप्ट में अगर आप नहीं कर पाएंगे तो वहाँ दिक्कत हो सकती है कीबोर्ड लेकर के। तो इंस्क्रिप्ट में सीखें, ढंग से सीखेंगे तो एक हफ्ते में सीख जाएंगे और आपकी स्पीड अच्छी आ जाएगी। और जब सीखने जाएंगे तो वहाँ हिंदी सीखेंगे तो अंग्रेजी का अपने आप अभ्यास हो जाएगा।
अब दोस्तों आपके ऊपर है कि आप तैयारी कैसे करते हैं। ये जो मैंने आपको बताया, अगर इसका अनुसरण करते हैं तो निश्चित है जीत आपकी होगी। अगले सत्र में फिर कुछ और नई चीज़ें लेकर आऊँगा, तब तक जुड़े रहें। और हाँ, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आगे बहुत सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको देने जा रहा हूँ और उसकी सूचना आपको तभी मिलती रहेगी जब आप सब्सक्राइब करके ये बेल आइकन दबा देंगे।